दोस्तों, आज की इस Video में हम बात करने वाले हैं सीएससी सेंटर को लेकर जो डाउट है या फिर TEC Exam को लेकर जो कोई भी डाउट है जो कि आपने मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछे हैं, उन सब का रिप्लाई हम इस Video में करेंगे। ठीक है, अगर आपका भी कोई डाउट है या कुछ आपको कहना है तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं। तो Video को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहला कमेंट है पंकज कुमार का। ये लिखते हैं कि क्या बाद में सीएससी सेंटर को किसी दूसरी जगह पर शिफ्ट कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हो। जहाँ पर आप अपनी दुकान खोलोगे वहाँ का एड्रेस आप बार-बार चेंज कर सकते हो, बार-बार अपडेट कर सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, दूसरा कमेंट है, aadhar card में email link नहीं है तो csc registration कर सकता हूँ? तो बिल्कुल कर सकते हो। aadhar card में email आईडी लिंक नहीं है तो भी आप सीएससी का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और आप के aadhar card में अगर कोई दूसरी email आईडी लिंक है तो आप किसी और email आईडी से भी अपना सीएससी का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। पर एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखना कि आपके aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना कंपलसरी है। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो ओटीपी वगैरह नहीं आएंगे, फिर दिक्कत आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, पर email आईडी का कोई इशू नहीं है। अगर email आईडी लिंक नहीं है या है भी, फिर भी आप दूसरी email आईडी डालकर अपना सीएससी का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। <clears throat> इसके बाद है ये वाला रवि तोमर का, सर एक हेल्प चाहिए, सर मेरा पैन नंबर वेरीफाइड नहीं हो रहा है। तो देखिए, पैन नंबर वेरीफाई नहीं हो रहा है, इसका मतलब यह है कि पैन कार्ड में जो नाम लिखा हुआ है आपका, उसमें उस नाम में प्लस में जो aadhar card का नाम है या फिर जो नाम आपने डाला है सी टीसी के सर्टिफिकेट में, इन तीनों में कहीं ना कहीं डिफरेंस है। हो सकता है कि आपका aadhar card और पैन कार्ड बिल्कुल सेम हो, बिल्कुल सेम नाम हो उसमें, उसमें कोई गलती ना हो, पर आप चेक कीजिएगा एक बार कि आपका जो टीसी का सर्टिफिकेट है उसमें क्या नाम लिखा हुआ है, क्योंकि काफ़ी लोग ये गलती कर रहे हैं कि जब वो टीसी का सर्टिफिकेट का लिए रजिस्ट्रेशन करते हैं तो वहाँ पर वो जल्दीबाजी में अपने डिटेल को सही नहीं भरते, फिर जब टीसी सर्टिफिकेट बन के आ जाता है फिर उनको दिक्कत होती है। इसीलिए मैंने आपको पहले भी Video में बताया था कि आप जब टीसी का रजिस्ट्रेशन करते हो तो बहुत ही आराम से करो, बहुत ही ध्यान से करो। ठीक है। हम्म।
ये रहा, तो ऑसम लिखा है, ये रहा। इन्होंने लिखा है don't go for CSC service, worst service without Aadhaar, और आधार मिलने वाला भी नहीं है। तो देखिए दोस्तों, ये कहने वाले हैं, सॉरी कहना चाहते हैं ये कि जो सीएससी की सर्विस है वो बहुत ही बेकार है जब तक कि आपके पास aadhar card से संबंधित कोई भी सर्विस नहीं है, जैसे कि aadhar card में अपडेट करना, aadhar card में मोबाइल नंबर अपडेट करना। तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो सीएससी की आईडी है उसमें आपको ज़्यादा सर्विस नहीं मिलती। सर्विस तो बहुत सारी होती है वैसे, पर नॉर्मली वो काम में नहीं आती, कहीं-कहीं वो काम में आती हैं। प्लस में जो मेन काम है, जो नॉर्मल काम है, जो कॉमन काम है एक तरह से, वो है aadhar card में अपडेट करने का, aadhar card में मोबाइल नंबर अपडेट करने का। तो ये वाला जो काम है इसके लिए आपको एक अलग आईडी चाहिए होती है और वो आईडी जल्दी मिलती नहीं है। इसीलिए इन्होंने लिखा है लक्की ने कि जो सीएससी की सर्विस है वो बहुत ही बेकार है जब तक कि आपको aadhar card वाली आईडी नहीं मिलती। ठीक है, तो ये अपने अपने ऊपर है। इसके बाद दोस्तों ये है, मुझे सीएससी लेनी है, क्या आप अप्लाई कर दोगे क्या? तो देखिए जो लोग भी मुझे ये बोलते हैं ना कि टीसी का सर्टिफिकेट मेरे लिए अप्लाई कर दो, तो या सीएससी की आईडी मेरे लिए अप्लाई कर दो, तो दोस्तों उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि जो टीसी का सर्टिफिकेट होता है उसके लिए आपको पता होगा कि एक एग्ज़ाम भी होता है। मान लो मैंने आपका फॉर्म भर भी दिया और आपका असेसमेंट भी मैंने दे दिए, तो फाइनल एग्ज़ाम तो आपको ही देना पड़ेगा, क्योंकि उसमें तो कैमरा ऑन होगा और वहाँ पर दिक्कत आ जाएगी। तो इसीलिए आप क्या करो, बेशक फॉर्म भरवा लो किसी से, पर एग्ज़ाम आप खुद दो, क्योंकि एग्ज़ाम आप खुद नहीं दोगे तो वहाँ पर दिक्कत आ सकती है और आपके जो चौदह सौ रुपये लगे हुए हैं फीस के, वो भी बेकार जा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा एक और कमेंट ले लेते हैं यहाँ पर, मुझे पाँच दिन हो गए अभी तक अप्रूव नहीं हुई। तो बिल्कुल सही बात है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि इसमें कोई भी कंफर्म नहीं है कि आपकी जो आईडी है वो एक दिन में अप्रूव हो जाएगी या दो दिन लगेंगे, कुछ भी ऐसा कंफर्म नहीं है। हो सकता है तो एक घंटे में हो जाएगी, और कई लोग ऐसे भी हैं जिनकी छः छः महीने हो गए उनकी आईडी अप्रूव नहीं हुई है। तो ये सब कुछ उनके ऊपर है, जो सी एस सेंटर वाले हैं, जो सीएससी के आईडी अप्रूव करते हैं, उन्हीं के ऊपर है सब कुछ, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते हैं। दोस्तों ये थे कुछ कमेंट्स, कुछ डाउट्स जो सीएससी सेंटर से को लेकर थी, और इसके अलावा अगर कोई और डाउट है आपका तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट कर देना। इस Video को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। Video अच्छी लगी है तो प्लीज़ Video को लाइक ज़रूर कर दें यार। Thank you very much.